जय हिंद, नमस्कार। मेरा नाम प्रखर श्रीवास्तव है, आप देख रहे हैं Guru Ghantal. आप सभी का स्वागत है। दोस्तों, आज का दिन 25 अक्टूबर 2021 हमारे देश हिंदुस्तान के लिए और प्रदेश उत्तर प्रदेश के लिए बड़ा ही ऐतिहासिक दिन है, क्योंकि पहली बार हमारे देश में किसी पर्टिकुलर राज्य में नौ मेडिकल कॉलेज इनॉग्रेट किए गए। जैसा कि आप लोगों को पता है कि हमारे देश के माननीय प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र मोदी इस वक्त उत्तर प्रदेश में गए। उन्होंने सुबह सुबह उत्तर प्रदेश को, हमारे देश को नौ मेडिकल कॉलेज की सौगात दी और इन नौ मेडिकल कॉलेज को बनाने में सरकार के दो हज़ार तीन सौ उनतीस करोड़ रुपए खर्च हुए हैं। मतलब टोटल लागत लगी इन नौ मेडिकल कॉलेज को मिलाकर दो हज़ार तीन सौ उनतीस करोड़। अब सवाल यह उठता है कि किन अलग अलग जनपदों में इन मेडिकल कॉलेज को इनॉग्रेट किया गया। वैसे इनॉग्रेशन तो वर्चुअली किया गया, एक साथ किया गया है, लेकिन ये कहां कहां पर स्थित है इसके बारे में मैं आप लोगों को बताता हूं। तो दोस्तों, सबसे पहला Madhav Prasad Tripathi medical college Siddharthnagar, Maharishi Devraha Baba medical college Deoria, Maharishi Vishwamitra medical college in Ghazipur, Maa Vindhyavasini medical college Mirzapur, doctor Sonelal Patel medical college Pratapgarh, Veerangana Avantibai Lodhi medical college Etah, Umanath Singh medical college Jaunpur, Amar Shaheed Jodha Singh Ataiya Thakur Dariyaun Singh in Fatehpur. तो दोस्तों, और इसके अलावा एक मेडिकल कॉलेज और हरदोई में, जो कि ऑटोनॉमस कॉलेज था राज्य का, उसको इनॉग्रेट किया गया। तो टोटल नौ मेडिकल कॉलेज नरेंद्र मोदी जी के द्वारा इनॉग्रेट किया गया उत्तर प्रदेश में, ताकि पूर्वांचल के खासकर इंफ्रास्ट्रक्चर को, हेल्थ इंफ्रास्ट्रक्चर को मजबूत बनाया जाए पहले के कंपैरिजन। क्योंकि जब से हमारे देश में कोरोना आया है तब से कहीं ना कहीं जो हेल्थ सेक्टर है उसके ऊपर फोकस करने का दबाव हमारे देश की सरकार के ऊपर बढ़ा है। भविष्य में मान लीजिए कोई अगर ऐसी बीमारी आती है तो पहले से सरकार तैयार रहे, पहले से देश तैयार रहे, ताकि किसी भी तरह की ज्यादा हानि ना हो। तो नौ मेडिकल कॉलेज, इनमें एडमिशन लिए जाएंगे, इसके अलावा ये मेडिकल कॉलेजेस में इलाज भी होगा। तो कहीं ना कहीं इससे हमारे देश का हेल्थ इंफ्रास्ट्रक्चर, उत्तर प्रदेश का हेल्थ इंफ्रास्ट्रक्चर बेहतर होगा पहले के मुकाबले। तो इतनी सी बात थी जो मुझे आप लोगों को बतानी थी। उम्मीद है ये वीडियो आप लोगों को पसंद आया होगा। वीडियो को लाइक, शेयर, कमेंट कीजिए। Guru Ghantal को अपना प्यार दीजिए। हेल्दी रहिए, सेफ रहिए, मस्त रहिए।